हेलो दोस्तों, जब हम TV खरीदने का सोचते हैं तो हमारे दिमाग में बहुत सारा क्वेश्चन होता है, जैसे कि FHD लेना चाहिए, एचडी लेना चाहिए, 4K, 8K, budget कितना होना चाहिए, TV कौन से साइज का हो, इसके साथ एंड्रॉयड होना चाहिए या नॉर्मल TV होना चाहिए, और भी बहुत कुछ क्वेश्चंस आते हैं। ये वाले वीडियो पे सारे डाउट क्लियर कर दूंगा। तो दोस्तों चैनल का नाम है son of sun, अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज do. तो दोस्तों प्रॉपर इंफॉर्मेशन के बिना अगर आप सस्ता दाम देख के कोई भी TV उठा लोगे तो TV फ्लिकरिंग होगा, TV का जो वीडियो है वो लैग होगा और कुछ दिन बाद TV खराब हो जाएगा। तो नॉर्मल कोई भी रैंडम TV उठाने से अच्छा है कि हम थोड़ा रिसर्च करेंगे, जानेंगे मेरा रिक्वायरमेंट क्या है, उस हिसाब से हम लोग TV खरीदेंगे ताकि वो कम से कम पाँच से दस साल तक मिनिमम चले। तो दोस्तों फर्स्ट थिंग जो सेटअप करना है वो होता है हमारा बजट। तो अभी देखिए बजट बहुत सारे product में बहुत तरीके का होता है, जैसे कि मोबाइल का अगर आप बजट फिक्स कर रहे हो तो एक फिक्स्ड बजट रखना है कि इससे ज़्यादा मेरे को स्पेंड नहीं करना है, क्योंकि मोबाइल कुछ दिन बाद हम लोग दूसरा खरीद लेते हैं, लाइक वन टू इयर्स बाद हम लोग चेंज करने वाले मोबाइल। तो मोबाइल का प्राइस ज़्यादा रखना नहीं है, बजट के ऊपर जाना नहीं है। लेकिन जब भी हम मोबाइल को छोड़ के जैसे कि TV वगैरह खरीदते हैं तो वो पाँच से दस साल पंद्रह साल का सोच के हम लोग TV खरीदते हैं। तो इसलिए हम लोगों को बजट थोड़ा सा इंक्रीज करना पड़ेगा। जितना हम बजट पे पुश करेंगे उतना हमारे लिए अच्छा होगा, क्योंकि क्वालिटी उतना ही बेहतरीन आएगा। तो बजट TV के लिए थोड़ा सा आप पुश करके ज्यादा करोगे तो अच्छा होगा। तो इस पे और एक चीज मैं ऐड करना चाहूंगा, अगर आप सोच रहे हो कि नॉर्मल TV लूँ या smart TV लूँ, smart TV आपके बजट से थोड़ा सा महंगा हो रहा है, तो मैं हंड्रेड परसेंट आपको रिकमेंड करूंगा आप थोड़ा सा पुश करके smart tv लीजिए, क्योंकि day by day smart TV का काम आ रहा है। अगर अभी आपको नहीं काम पे आ रहा है, आपको दो तीन साल में आने वाला है। तो smart TV hundred percent recommendation. तो नेक्स्ट जो ऑप्शन है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हम जब TV खरीदने के लिए सोचते हैं तब हम सोचते हैं कि बड़ा TV ले ले ताकि मतलब दिखने में भी अच्छा लगे और कुछ मतलब आस पड़ोस के लोग भी बोले कि हाँ TV बड़ा खरीदा है। और हम लोग फीचर्स पे, कलर कॉम्बिनेशन पे, जो कलर रेजोल्यूशन है, क्वालिटी है, उस पे हम लोग बहुत हद तक कॉम्प्रोमाइज़ कर लेते हैं। तो ये होता है एक बहुत बड़ा मिस्टेक। जब भी आप TV खरीदने का सोच रहे हो तो आपका घर का साइज के हिसाब से, अगर आप बेडरूम में हो या जहाँ पे भी बैठ के आप देखने वाले हो, इसका डिस्टेंस देख के आपको TV खरीदना चाहिए, ताकि ऐसा ना हो कि आप बहुत बड़े घर पे हो और आप छोटा TV ले लिए, बिल्कुल मज़ा नहीं आएगा। छोटे घर पे बहुत बड़ा TV ले लिए, बिल्कुल आपको अनकंफर्टेबल फील होगा। 90% लोग खरीदते हैं वो 32 इंच से लेके 55 या 65 तक का TV खरीदते हैं। तो 32 इंच का जो TV अगर आप लेने का सोच रहे हो तो आपको पहले ये सोचना पड़ेगा जो आप पे हम TV लगाएंगे इससे हम जहाँ पे बैठेंगे उसका डिस्टेंस क्या होना चाहिए। अभी अगर इस चीज़ का डिस्टेंस अगर five, four to five feet का है तो आपको 32 इंच का TV ठीक ठाक है। अगर आपका डिस्टेंस फाइव टू सिक्स फीट का है तो 40 टू 43 इंच का TV ठीक है। अगर सेम चीज का डिस्टेंस TV और बैठने का डिस्टेंस अगर सिक्स से सेवन फीट का आ रहा है तो 50 से 65 इंच का TV आप ले सकते हो। दोस्तों ब्रांड का बात करेंगे तो ब्रांड ऐसा एक चीज है, हम मोबाइल पे बहुत कीन है कि कौन सा ब्रांड लेना है, क्या ब्रांड लेना है। TV के मामले में हम लोग बहुत सोचते हैं कि सोनी, सैमसंग, एलजी ये सब लेना चाहिए, लेकिन एक बात बता दूं, आजकल इतने सारे ब्रांड आ गया है और बहुत अच्छे अच्छे ब्रांड आ गया है, तो आप बहुत सारे ब्रांड का आपके पास ऑप्शन रहेगा। तो आप ये मत सोचिए कि पर्टिकुलर ये वाला ब्रांड ही लेना चाहिए। ठीक है, अगर आपके पास बहुत पैसा है, आप लाख रुपए के ऊपर सोच रहे हो अच्छा क्वालिटी का, तो वो अलग बात है। लेकिन मैं बात कर रहा हूँ जो लोग पंद्रह, दस पंद्रह हज़ार से स्टार्ट करके सिक्सटी सेवेंटी थाउजेंड के बीच में TV लेना चाहता है, तो आप लोग ब्रांड पे मत फोकस कीजिए। यहाँ पे आप एक चीज़ फोकस कर सकते हो कि आफ्टर सेल सर्विस क्या हो सकता है। जब भी मैं कोई TV खरीदने जा रहा हूँ, इस, इसका जो ब्रांड है वो क्या मेरा नियर बाई लोकेशन में सर्विस देता है कि नहीं, मायने रखता है। लेकिन आजकल ब्रांड का उतना कुछ सीन नहीं है TV में, बस आफ्टर सेल सर्विस और कितने साल से वो मार्केट पे है और मेरे सिटी के आसपास है क्या नहीं सर्विस सेंटर, आप उतना चेक कर लोगे है ना। TV के जो डिस्प्ले का ब्राइटनेस है, जो क्वालिटी पिक्चर हम लोग देखना चाहते हैं, उसके लिए हम लोगों को जाना पड़ेगा कि हम कौन सा रेजोल्यूशन का TV ले, एच डी लेना चाहिए, FHD लेना चाहिए या फोर के या एट के लेना चाहिए। दोस्तों मैं आपको सजेस्ट करूंगा आप एच डी कभी मत लीजिए, क्योंकि एच डी का काम हो गया। अभी आप सोच रहे होंगे ठीक है चलो एच डी से हमारा काम चल रहा है, अभी एच डी ले लेंगे, दो तीन हज़ार रुपये सेव हो जाएगा, लेकिन गोइंग फॉरवर्ड दो तीन साल बाद आप पछताओगे कि मैंने एच डी क्यों लिया था। तो अगर बेसिक से आपको स्टार्ट करना है तो FHD आप लीजिए, फुल एच डी लीजिए। फोर्टी इंच के ऊपर अगर आपको TV लेना है तो मैं हाईली रिकमेंड करूंगा आपको 4k tv लेना चाहिए। इस पे दो चीज़ और मायने रखता है कि आप कौन सा स्ट्रीम पे TV देखते हो, लाइक ओटीटी प्लेटफॉर्म में ज़्यादा देखते हो या आप केबल और डिश TV में देखते हो। तो केबल और डिश TV है तो फुल एचडी is enough. अगर आप ओटीटी ज़्यादा यूज़ करते हो, ज़्यादा ओटीटी प्लेटफॉर्म में मूवी देखते हो, तो ओटीटी में फ्लो फोर के वाला सीन ज़्यादा है, तो आप काइंडली फोर के वाला TV के तरफ ज़्यादा ध्यान दीजिए। एट के TV का उतना कुछ रिक्वायरमेंट है नहीं आजकल के ज़माने में, लेकिन ठीक है अगर आपके पास बजट है, आप लेना चाहते हो तो वो अलग बात है। दोस्तों सॉफ्टवेयर के मामले में बात करेंगे तो आप नॉर्मल TV कभी मत लीजिएगा, smart tv लीजिएगा। और smart tv में आप android tv लीजिए, android tv नहीं तो गूगल TV, जो भी आपको मिल रहा है अपग्रेडेड वही लीजिए। आप नॉर्मली बहुत सारे ब्रांड में क्या होता है उनका खुद का ओएस आता है, अगर आप उस पर कंफर्टेबल हो तब ठीक है, आ, लेकिन मैं सजेस्ट करूंगा android tv लेने के लिए, क्योंकि अगर आपको कोई भी ऐप अगर इंस्टॉल करना है तो android tv में आसानी से हो जाता है। बाकी ऐप्स में मतलब ओएस में बहुत सारे दिक्कत आता है। तो Android TV is must and minimum Android ten होना चाहिए, नहीं तो फिर से आपको बहुत सारे लैगिंग वगैरह या कोई प्ले स्टोर में जाके कोई बहुत सारे ऐप्स डाउनलोड करने में दिक्कत हो सकती है। तो एंड्रॉयड टेन एनफ। बहुत सारे जगह पे मैंने देखा है कि लोग TV स्टोर पे जाते हैं या ऑनलाइन में भी बहुत सारा TV सस्ते में मिल जाता है, तो हम लोग बिना देखे कि हाँ ठीक है साइज़ देख लिया कि 40 इंच का है, सस्ते में मिल गया, ले लिया। कभी ऐसा गलती मत कीजिएगा। 50 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट वाला मत लीजिए और 60 हर्ट्ज के ऊपर उतना मायने नहीं रखता। हाँ, अगर आप गेम वगैरह खेलते हो तो 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट अच्छा है, लेकिन 60 is enough if you normally watching TV. Game ज़्यादा खेलते हो तो बढ़िया ले सकते हो, नहीं तो उतना रिक्वायरमेंट है नहीं। अच्छा, पैनल का बात करेंगे तो पैनल देखो, एलईडी पैनल इज इनफ. आपको Q L E D, O L E D लेना है तो अब अलग बात है, वो बहुत महंगा आता है। अगर आपके पास बजट है तो वो डिफरेंट डिस्कशन है, लेकिन जनरली मैं बात कर रहा हूँ 90% लोगों के लिए एलईडी इज इनफ. इस पे से आप दो चीज़ चेक कर सकते हो, आईपीएस है या व्यू है। अगर आप ज़्यादातर ब्राइटनेस जगह, ब्राइटली जगह पे रहते हो, लाइक सनलाइट आता है, घर पे लाइट जलता रहता है, दिन में भी आप TV देखते हो, तो आईपीएस वाला जो है वो वाला पैनल आप ले लो। लेकिन अगर आपके पास मतलब आप रात में ज़्यादा TV देखते हो तो व्यू वाला जो पैनल है वो आप देख सकते हो, लेकिन एलईडी वाला जो पैनल है वो एनफ है आपके लिए, उससे ज़्यादा Q L E D, O L E D में जाने का ज़रूरत नहीं है, अनटिल अनलेस आपके पास बजट ज़्यादा हो। अच्छा, जो पोर्ट रहता है TV वगैरह में, दो एच डी एम आई, दो यू एस बी मस्ट है, इसके नीचे तो कभी नहीं लेना है, क्योंकि आपको नहीं पता है कब इस चीज़ का ज़रूरत पड़ जाए। तीन एच डी एम आई और यू एस बी मिल जाए आपको तो और भी बहुत बढ़िया है, लेकिन मिनिमम दो का जो सेटअप है वो तो रहना ही है। स्पेसिफिकेशंस के बारे में बात करेंगे तो minimum two G B RAM, minimum two G B RAM होना चाहिए, क्योंकि अगर आप smart tv ले रहे हो, android tv ले रहे हो, अगर आपको ऐप्स वगैरह डाउनलोड करना है तो स्पेस भी तो होना चाहिए इस पर। अगर स्पेस ही नहीं है, TV सपोर्ट ही नहीं करेगा तो आप कहाँ से डाउनलोड करोगे। तो two G B RAM and sixteen G B storage होना चाहिए, ताकि आप फ्यूचर में भी बहुत सारा ऐप वगैरह डाउनलोड कर सको, स्टोरेज बना कर रख सको अपने TV पे। नहीं तो क्या हो जाएगा, after certain point of time आपको दिक्कत होगा। मोबाइल पे भी हम लोग पहले सिक्सटीन जी बी का मोबाइल ले लेते थे और काम चलता था उस टाइम पे भी, लेकिन आज के ज़माने में किसी को भी बोलो सिक्सटीन जी बी का मोबाइल लेने के लिए, वो बोलेगा नहीं मेरे को सिक्सटीन जी बी स्टोरेज वाला मोबाइल नहीं चाहिए, वन ट्वेंटी एट तो मिनिमम चाहिए ही। तो ऐसा हो गया ज़माने के साथ। अगर आप TV, smart tv लेना ही चाहते हो तो two G B RAM, sixteen G B storage enough. और भी बहुत कुछ है जो आपको ध्यान में रखना चाहिए, जैसे कि बिल्ड क्वालिटी क्या है, ऑडियो आउटपुट क्या आ रहा है, रिमोट कैसा है। फॉर एग्जांपल ऑडियो जो है मेरे हिसाब से उतना मायने नहीं रखता है TV में। हम ऑडियो में थोड़ा कंप्रोमाइज़ करके अगर रेजोल्यूशन ज़्यादा मतलब अच्छा मिल गया तो हम लोग उस पर जाएंगे, क्योंकि TV हम देखने के लिए ज़्यादा मतलब अच्छा होना चाहिए।
ऑडियो अच्छा नहीं होना चाहिए ऐसा मैं नहीं बोल रहा हूँ, लेकिन ऑडियो पे हम काम कर सकते हैं, रेजोल्यूशन पे हम काम नहीं कर सकते। एक बार TV आ गया, इस पे जो रेजोल्यूशन है वही रहेगा। ऑडियो हम लोग अलग से कोई साउंड सिस्टम खरीदेंगे, लगाएंगे, एंजॉय करेंगे। तो अलग से साउंड सिस्टम खरीद के आप एंजॉय कर सकते हो, लेकिन रेजोल्यूशन में कंप्रोमाइज़ मत कीजिएगा। ऑडियो क्वालिटी ठीक है, अगर अच्छा वाला आपको ऑडियो क्वालिटी वाला TV मिल रहा है तो आप ले लो, लेकिन अगर आपको कंप्रोमाइज़ करना ही है ऑडियो के साथ किसी और चीज़ का, ऑडियो पे आप कंप्रोमाइज़ करो और आप आराम से एक वूफर वगैरह या साउंड सिस्टम आप ले लो और उसके साथ अटैच करके आप वो वाला फील आप ले सकते हो। तो audio is not that important according to me. अलग अलग लोगों को अलग अलग सोचना है, क्योंकि फ्यूचर में जब भी मेरे को कुछ चीज़ चेंजेस करना होगा मैं शायद ऑडियो पे काम करूंगा अलग से साउंड सिस्टम लगा के, क्योंकि बाकी चीज़ मैं चेंजेस नहीं कर सकता TV पे। तो ये है ऑडियो का जो थॉट प्रोसेस। तो मेरे हिसाब से audio it is not that important. अगर आप ऐसा सोच रहे हो कि हाँ ठीक है मैं अलग से साउंड सिस्टम नहीं लगाऊंगा, मेरे को नॉर्मल जो TV के साथ आता है उसी के साथ कम चलाना है, तब ठीक है आप डॉल्बी साउंड वगैरह देख सकते हो। बिल्ड क्वालिटी बहुत अच्छा होना चाहिए। आप देखिएगा बहुत सारा बेकार का प्लास्टिक वाला स्ट्रक्चर में दे देते हैं बहुत सारे TV, अगर आपको मालूम ही नहीं चलेगा कि क्या क्वालिटी है, लेकिन तीन चार साल बाद ऐसा होता है कि इस पर स्क्रैचेस वगैरह आ, आता है, अगर जोर से कुछ लग गया तो टूटने का चांसेस रहता है। तो build quality also an important part. साथ ही साथ रिमोट जो रहेगा वो बहुत मायने रखता है आज के ज़माने में, क्योंकि हम रिमोट पे directly O T T platform search करने का मतलब ईजी रहता है। जैसे कि अगर नेटफ्लिक्स का अलग से बटन दिया गया, प्राइम का, हॉटस्टार का, तो जाके जाके ढूंढने का ज़रूरत नहीं, डायरेक्टली क्लिक करो, आसानी से काम हो गया। जैसे मेरे पास जो रिमोट है इस पर यूट्यूब, नेटफ्लिक्स, प्राइम वो सब आराम से एक ही स्विच पे आ जाता है। तो ये दिस इज़ यूज़र फ्रेंडली. तो वैसा वाला रिमोट देखिएगा जब, ताकि आपको इतना प्रॉब्लम ना हो कि अंदर घुस के ढूंढ ढूंढ के निकालना पड़े ऐप। जो ज़्यादा आप यूज़ करते हो वो रिमोट में आसानी से दिख जाए, एक क्लिक में काम होना चाहिए। अगर आपको लगता है कि इस पे से मतलब कुछ पॉइंट छूट गया है तो आप कमेंट बॉक्स में डाल सकते हो। और अगर आपको ऐसा भी लगता है ये सारे पॉइंट्स में कुछ पॉइंट्स ऐसा है जो आपके लिए बहुत मायने रखता है, वो भी आप कमेंट बॉक्स में डाल सकते हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then bye bye, take care.